नमस्ते बच्चों, आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ बड़ों का सम्मान करना। तो हमें उनके, उनका सम्मान क्यों करना चाहिए? बड़ों का सम्मान करना एक अच्छी आदत है और ये करने से एक सकारात्मक वातावरण तैयार हो जाता है और उनकी मदद करना और इज्जत करना बहुत ज़रूरी है। अब मैं आपको एक कहानी सुनाने वाली हूँ। एक बार एक लड़का और उसकी माँ सड़क पर चल रहे थे। उनके सामने बहुत कचरा पड़ा था। उस कचरे को देखकर लड़के ने कहा, माँ, ये रास्ता बहुत गंदा है, इसे कोई साफ क्यों नहीं कर लेता? उनके बाजू में ही एक सफाई करने वाला धीरे धीरे से कचरा उठा रहा था। ये देखकर माँ ने कहा, बेटा, कचरा तो हम सब करते हैं, लेकिन सफाई दूसरे लोग ही करते हैं। हमें उनकी मदद और इज्जत करनी चाहिए क्योंकि वह सबके लिए मेहनत करते हैं। तभी उस लड़के ने कचरा उठाने की शुरुआत की। हम इस कहानी से ये सीखते हैं कि हमें कभी दूसरों को नीचा नहीं समझना चाहिए और हमेशा हमारी आसपास की जगह साफ रखनी चाहिए। इसी तरह देश के सिपाही हमारी सुरक्षा के लिए लड़ते हैं और उनकी जान भी धोखे में लगाते हैं। इसलिए बड़ों का सम्मान करना बहुत ज़रूरी है। बड़े लोग ज्ञान और अनुभव का खजाना होते हैं। उनके पास हर समस्या का हल होता है और वो सतर्क हमारी सहायता के लिए तैयार रहते हैं। सिर्फ ये नहीं, लेकिन बड़े लोग हमारे लिए बिन बताए बहुत चीज़ें करते हैं। हमारे आसपास रहने वाले बूढ़ों के लिए हम क्या कर सकते हैं? उनके साथ हम बहुत समय बिता सकते हैं, उनके साथ प्यार और शांति से बात कर सकते हैं और उनकी बात ध्यान से सुननी चाहिए। हमें सबका सम्मान करना चाहिए, जैसे कि दादा दादी, मम्मी पापा, डॉक्टर्स, सिपाही, डाकिया, पुलिस, शिक्षक आदि। उसके साथ हमें अपने पड़ोसी, दोस्त आदि की भी इज्जत करनी चाहिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सबको सम्मान करने का महत्व समझ में आया हो। धन्यवाद।